नमस्कार दोस्तों तो आज हम बनाएँगे एक फ़ोटो फ्रेम, वो भी कुछ बेस्ट मटेरियल से, जैसे कि ये केक के नीचे का वेश है तो हम इसे फेंकेंगे नहीं, इससे हम बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बना सकते हैं दोस्तों। तो कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होती। तो हम लेंगे गत्ता और उसके कुछ ऐसे ही पीस काटेंगे तो उसकी हम कुछ लाइन बना लेंगे एंड हम उसको ऐसे कट कर लेंगे। और जो हम लेंगे केक का वेस्ट, अगर आपके पास नीचे का केक का गत्ता नहीं है नीचे का, तो आप ऐसे ही गत्ते से एक गोल शेप का कट कर सकते हो। और अगर आपके पास है या फिर आप सेफली रख लेते हो तो फिर उसी को यूज़ कर सकते हो। तो हम इसे यहाँ उल्टा लेंगे क्योंकि ऊपर की तरफ तो हम डिज़ाइन बना लेंगे तो वो कलर वगैरह से डिज़ाइन से कवर हो जाएगा और पीछे की साइड हम उसे साइन ही रखेंगे, मतलब एक लेयर जैसी होगी ना, तो पीछे एकदम गोल्डन एंड आगे जो उल्टा करके। और हम फेविकोल से सारे ऐसे क्यूब ईंट से चिपका लेंगे जो हमने गत्ते से कट किए हुए हैं। तो देखिए जैसे आप देख रहे हैं तो ऐसे अच्छे से उसे सेट कर लेना है एंड सभी को सेट करने के बाद हमें उसे ड्राई कर लेना है। एंड दोस्तों ड्राई करने के बाद ही हम आगे का कुछ करेंगे। और दोस्तों सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन की बटन भी ज़रूर दबाइएगा। तो आपको करना है सब्सक्राइब एंड बेल आइकन की बटन भी दबानी है, तो जैसे मैं कोई वीडियो डालूंगी तो नोटिफिकेशन में आपको रिसेंटली मिल जाएगा। अब हम लेंगे ग्लूगन स्टिक एंड दूसरा हम एक ऐसा ही गत्ते का कट लेंगे एंड ऐसे लेना है कि हमें इसके ऊपर ये सेट करना है। तो हमें स्क्वायर गत्ता एक और लेना है और जो हमने सर्कल बनाया है ईंटों वाला उसके ऊपर इसे ऐसे सेट करना है। तो सेट करने के बाद हम उस पर कर लेंगे कलर। तो जो अंदर की लाइन है, जो अंदर का बेस है, उसमें हम ब्लैक कलर कर लेंगे। तो सभी को हम अच्छे से ब्लैक कलर से कवर कर देंगे जितनी भी अंदर की लाइन है। एंड ऊपर की जो ईंटें हैं उसे हमें छोड़ देना है, उसे हम दूसरे कलर से करेंगे। तो ये देखिए कलर हो गया है, ड्राई कर लेंगे। ड्राई करने के बाद हम इसमें दूसरे कलर ऐड करेंगे। तो हम यहाँ एक स्पंज लेंगे और उसमें कुछ कलर हम डाल करके, मतलब कि सेट करके ऐसे ही ऊपर से हम जो है पुश करते हुए सभी में कलर सेट कर देंगे। एंड नीचे का भी बेस जो हमने स्क्वायर लिया था और उस पर सेट किया था उस पर भी हम कलर कर देंगे। और इसको हम ड्राई होने के लिए फाइव मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हम कुछ कलर और सेट कर लेंगे। तो दोस्तों कलर आप अपनी मर्ज़ी का कर सकते हैं। एंड हम यहाँ गोल्डन कलर ऊपर से टचअप करेंगे। तो गोल्डन का एंड स्पार्कल ग्रीन का हम ऊपर से टच देंगे।
तो ये जो फ्लावर हैं, ये मैंने बना के रखे थे काफ़ी पहले से। तो जब भी क्ले एक्स्ट्रा हो जाती है या फिर जो है वाइट सीमेंट जब हम घोल के उसका क्ले बनाते हैं तो जब एक्स्ट्रा हो जाती है तो फिर मैं ऐसे फ्लावर बना के रख देती हूँ। तो ये क्ले से बने हुए फ्लावर हैं। तो क्ले चाहे वाइट सीमेंट की हो, मार्बल की हो या रेडीमेड क्लो है, क्ले हो या रेडीमेड क्ले हो तो जो भी एक्स्ट्रा बच जाती है ड्राई होने से पहले मैं उसे कुछ ना कुछ बना के रख देती हूँ। तो बस ये पहले से मेरे पास रखे हुए थे तो मैंने उनको सेट कर लिए हैं, गोल्डन कलर करके उसमें चिपका देने हैं एंड ऊपर से हम उसमें लगा लेंगे बीच में एक एक मिरर। तो मैंने यहाँ सर्कल मिरर लगा लिया है। इसके बाद हमने ग्रीन टच भी दे दिया है एंड अब हम लगाएंगे स्क्वायर मिरर, वो भी थोड़ा सा टेढ़े। तो जो सर्कल है तो बचे हुए हिस्से पे फ्लावर के साइड से सर्कल में चारों तरफ हमें लगा देने हैं मिरर। अब हम नीचे का जो बेस है तो उस पर हम लगा देंगे गोल मिरर, उसकी दो दो लाइन हमें लगा देनी है तीनों तरफ। तो ऊपर जो रेड कलर का जो बीच का स्पेस है तो हाफ रेड रेड और और हाफ रेड और थोड़ा सा जो ग्रीन है वहाँ पे एक सर्कल करके एक छोटी बेबी का फ़ोटो लगाएंगे एंड उसको कवर करूँगी सारे मैं सुंदर सी डिज़ाइन से। और दोस्तों मैं ये आज नहीं लगाऊंगी तो इसलिए मैंने पिक ज़रूर आपको इसका वीडियो ज़रूर डाला है, पर पिक नहीं लगाया क्योंकि वो बेबी से मैं अभी मिली नहीं हूँ, तो मुझे जाना है उसके पैदा होने के बाद फ़र्स्ट टाइम मैं मिल रही हूँ। तो उनके घर पे पार्टी है और उन्होंने मुझे बुलाया है, तो मुझे लगा मुझे क्यों ना बना के कुछ देना चाहिए। तो मैं नीचे रेड्स में उसका नेम लिखूंगी एंड ऊपर फ़ोटो। तो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। एंड दोस्तों जैसे मैं उस बच्चे से मिलूँगी तो मैं एक छोटा सा ब्लॉग बनाऊँगी और जब मैं उसकी पिक लगाऊँगी तो भी मैं उसके साथ भी वीडियो डालूँगी। एंड अगर आपको ये पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो ये वो बच्ची है जिसका नाम लड्डू है और जिसके लिए मैंने ये फ्रेम बनाया था। तो ये रात में लिया है इसलिए इतना अच्छा ब्राइट नहीं आया, फ्रेम में रेडनेस काफ़ी कम है। तो ये देखिए कितनी सुंदर फ़ोटो इसमें लग रही है। आप ऐसे कोई भी बड़ी सी और इससे बड़ी पूरा गोल बीच में लगा सकते हैं पिक एंड साइड से उसको लॉक कर सकते हैं एक क्ले की हल्की सी पतली सी राउंड से। तो बहुत ही प्यारा पेटी बन के तैयार हुआ है एंड लड्डू की पिक इसके साथ बहुत अच्छी लग रही है। तो आप इसे दीवार पे भी टांग सकते हो एंड आप ऐसे रख सकते हो अलमीरा वगैरह में, तो बहुत ही प्रिटी लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर दोस्तों, और जाते जाते प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Bye bye.